Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu student, how are you? I'm your subject teacher. My name is Miss Nadia. I'm going to teach you a book of a Pakistan Studies of Class 9 in Class 8. The book name is Sindh Textbook Board, Jamshoro. Uh, we will uh, continue chapter number 4. The chapter name is Land and Climate of Pakistan. इससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं the importance of location of Pakistan. हमने माउंटेन्स के बारे में डिस्कस किया। अब हम pakistan के फर्दर जो लैंड एरियाज हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब हम अपने डिस्कस करेंगे प्लेन एरियाज। आपके पास प्लेन एरियाज कौन से होते हैं? प्लेन एरियाज वो होते हैं जो एग्रीकल्चर लैंड एरियाज आपके पास कहलाते हैं, जहाँ आप काश्तकारी करते हैं। pakistan के प्लेन एरियाज तीन पार्ट में डिवाइडेड है, the upper Indus plain, the lower Indus plain and the Indus delta. Upper Indus plain आपके पास जो pakistan का ऊपरी इलाका है, ठीक है, जो इंडस, झेलम, चनाब और रावी की इसके दरमियान का जितना भी एरिया है, ये पूरा एरिया आपके पास अपर इंडस प्लेन एरिया कहलाता है। आपके पास यहाँ पर दरियाओं का पानी होने की वजह से आपके पास बेहतरीन एग्रीकल्चर लैंड एरिया यहाँ पे मौजूद है। तकरीबन तकरीबन आपके पास समंदरी सतह से 200 से 300 मीटर ऊंचा आपके पास ये है। ये इलाका आपके पास बहुत ज़्यादा ज़रख़ेज़ ज़मीन कहलाती है, क्योंकि यहाँ पर बेहतरीन किस्म की पंजाब का एरिया और यहाँ पर बेहतरीन किस्म की काश्तकारी होती है। ये आपके पास बेहतरीन किस्म का काश्तकारी है। यहाँ पर दुनिया का सबसे लार्जेस्ट कैनाल सिस्टम मौजूद है। मतलब आपके पास ये जो है दरिया सिंध, झेलम और चनाब, यहाँ से आपके पास कैनाल्स मौजूद हैं, नदियाँ मौजूद हैं जो पंजाब के दूर दराज इलाकों में पानी सप्लाई करती हैं। उसके साथ साथ इंडस बेसिन ट्रीटी जो हम अपने पास नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, उसकी वजह से ये तीनों दरिया जो हैं रावी और सतलज को पानी सप्लाई करते हैं। ये आपका बेहतरीन एरिया माना जाता है काश्तकारी के लिहाज से। ये आपके पास मिथान कोट हमारे पास ये इलाका है, मिथान कोट यहाँ से लेके ये ऊपर का जितना भी एरिया है आपके पास, ये सारा अपर इंडस प्लेन एरिया कहलाता है। यहाँ पे बेहतरीन तरीके से जो काश्तकारी होती है वो wheat, rice, sugar cane, cotton, corn, pulses बेहतरीन मिकदार में और बेहतरीन क्वालिटी के साथ आपके पास यहाँ पर मौजूद हैं। फिर हमारे पास आता है second the lower Indus plain area. यहाँ मिथान कोट से लेकर, ठीक है, मिथान कोट से लेकर आपके पास हैदराबाद तक, ठीक है, जितना भी एरिया आपके पास कहलाता है ये सारा आपके पास कहलाता है लोअर इंडस प्लेन एरिया। ये लोअर इंडस प्लेन एरिया जो है ये आपके पास फ्लैट एरियाज काउंट होते हैं, क्योंकि अगर हम पंजाब की बात करें तो हमारे पास यह दुनिया के ऊंचे बुलंद तरीन पहाड़ी सिलसिला है, फिर आपके पास ये काश्तकारी का मैदानी इलाका, तो हमारे पास pakistan का ग्राफ भी कुछ इसी किस्म का आ रहा है, इस तरह ऊपर से होता हुआ नीचे की तरफ। तो यहाँ तक आते आते आपके पास जो है उसकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा कम हो जाती है और ये आपके पास फ्लैट एरियाज़ में काउंट होते हैं, फ्लैट लैंड एरियाज़ में। यहाँ पर पानी का बहाव जो है वो उसका as compare to the upper plain area तेज़ नहीं है, बहुत स्लो है, फ्लैट है, क्योंकि यहाँ पर आपके पास जो है बारिशें भी कम होती हैं। तो यहाँ पर एग्रीकल्चर लैंड एरिया काउंट तो होता है, डिफरेंट किस्म के क्रॉप्स यहाँ पर आपके पास एग्रीकल्चर क्रॉप्स उगाए जाते हैं, मगर ज़रूरत की खातिर। As compare to upper upper plain areas वहाँ पर बेहतरीन किस्म की काश्तकारी होती है, मगर लोअर प्लेन एरिया में सिर्फ वो एक दरिया सिंध पर ही रिलाई करता है, जिसकी वजह से इतनी बेहतरीन काश्तकारी नहीं होती। फिर जैसे ये दरिया आपके पास दरिया सिंध आपके पास समंदर में आके गिरता है, ठीक है, तो यहाँ पर ये मुख्तलिफ़ किस्म की शाखों में बढ़ जाता है। तो आपके पास ये जर्नी, ठीक है, ठट्टा से लेके आपके पास जो ठट्टा तक की पूरी जर्नी है, ठीक है, बदीन से आप कह लें हैदराबाद के बाद बदीन से लेके अरेबियन सी तक आपके पास ठट्टा में जो ये पूरा एरिया डिवाइड हो जाता है, दरिया सिंध जो ठट्टा के पास आए गिरता है, ये आपके पास कहलाता है इंडस डेल्टा। इंडस डेल्टा ये आपके पास तकरीबन 40 किलोमीटर का एरिया है, ठीक है, जहाँ पे आपका दरिया सिंध आकर गिरता है। और यहाँ पर बेहतरीन किस्म की जो आपके पास पैदावार होती है वो कोकोनट की है, मैंग्रोव ट्री हैं, ठीक है। आपके पास तकरीबन आपके पास 40 किलोमीटर के एरिया बहुत ज़्यादा दलदली इलाका कहलाता है, जो कोकोनट और मैंग्रोव ट्री की काश्तकारी के लिए बेहतरीन माना जाता है। Next topic will be plateaus, Potwar plateaus and Balochistan plateaus. ये भी आपके पास ऐसा काइंड ऑफ अ माउंटेन, ये आपके पास माउंटेन्स होते हैं मगर ज़्यादा हाइटेड नहीं होते और इसके ऊपर से पीक नहीं बनी होती। जैसे पहाड़ होता है उसकी हमेशा इस तरह पीक बनी होती है, ये पीक नहीं होती, आप समझिए जैसे ये फ्लैट है ना, इस तरह ये फ्लैट आपके पास माउंटेन्स होते हैं, हम इन्हें कहते हैं आपके पास प्लेट्यूज। पहला आपके पास आता है पोटवार प्लेटू। पोटवार प्लेटू आपके पास कौन सा है? पोटवार प्लेटू आपके पास वो है जो यहाँ पर दरिया सिंध और झेलम के ये ये इलाका, ये जो बीच वाला इलाका, ये आपके पास पोटवार प्लेटू कहलाता है, ठीक है। ये आपके इसमें जो आपके पास डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं उसमें झेलम है, मियांवाली है, रावलपिंडी और कुछ इस्लामाबाद का भी एरिया आता है। यहाँ पर जो आपके पास हाइट मौजूद है तकरीबन 300 से लेकर 600 मीटर तक इसकी हाइट मौजूद है। यहाँ पर बेहतरीन किस्म के आपके पास मिनरल्स फाउंड आउट होते हैं। यहाँ पर आपके पास बहुत दुनिया की बड़ी जो आपके पास जो है वो सॉल्ट माइन मौजूद है जिसे हम केवड़ा कहते हैं, ठीक है। पर यहीं पर आपके पास उसी मियांवाली डिस्ट्रिक्ट में आपके पास एक बेहतर पहाड़ी सिलसिला, क्योंकि हम कहते हैं थ्री सौ, तीन सौ से लेकर 600 मीटर तक का पहाड़ी सिलसिला है, मगर उसके बावजूद यहाँ पे साकसार एक इलाका है जहाँ पे बेहतरीन किस्म की इस पोटवार प्लेटू की ऊंची आप जिसे कह सकते हैं हाईएस्ट पीक आपके पास मौजूद है जिसकी हाइट 1500 मीटर्स है, ठीक। इसमें आपके पास जो मिनरल्स फाउंड आउट होते हैं वो है जिप्सम, कोम, सॉल्ट एंड आपके पास जो है आ, कोल मौजूद है। फिर हमारे पास आता है बलूचिस्तान प्लेटू। बलूचिस्तान प्लेटू ये आपके पास जो जितना भी इलाका है ये हमारे पास कहलाता है बलूचिस्तान प्लेटू। बलूचिस्तान प्लेटू आपके पास किरथार, ठीक है, ये आपका किरथार है और सुलेमान, किरथार और सुलेमान माउंटेन्स के बीच में जितनी भी हाइट है ये आपका बलूचिस्तान प्लेटू है। इसकी जो मैक्सिमम हाइट है वो तकरीबन सिक्स फिफ्टी मीटर्स तक मौजूद है, ठीक है। ये आपके पास अफगानिस्तान, नॉर्थ में अफगानिस्तान से आपको अलग करता है। यहाँ पर आपके पास दो पॉइंट्स हैं जहाँ पे बेहतरीन तरीके से आपके पास आपको ऊंची पहाड़ी मिलती है, मतलब पोटवार प्लेटूज़ की। यहाँ पर आपके पास क्वेटा आता है, क्वेटा के ऊपर आपके पास ज़ियारत है और फिर ये मुस्लिम बाग, ये वाला इलाका जो है यहाँ पर आपके पास बलूचिस्तान प्लेटू की बुलंद तरीन आपके पास जैसे हम कह सकते हैं पहाड़ मौजूद है, उनकी हाइट twenty one hundred and thirty three metre तक उनकी हाइट मौजूद है। ये ज़्यादातर आपके पास जो एरिया, इसका आपका ज़्यादातर एरिया जो है कोस्टल एरिया 40 परसेंट आपके पास कोस्टल एरिया में मौजूद है। बहुत ज़्यादा बंजर इलाका ये कहलाता है क्योंकि ये बारिशें बिल्कुल ना होने के बराबर हैं। I hope कि आपको मेरा लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई इशूज़ है तो do contact me. Take care, अल्लाह हाफिज़।